अबिनन्दन आप बार और बहुत बहुत स्वागता दोसों ज्योति श्विग्ञान के इस अधियासिक चैनल पर और मैं हूँ आप सबका एश्ट्र दोस्त रुपेन आर्शार माश्टर की एंड सुवण आक्षन ग्रहों की बैलेंसिंग का दैनिक प्रयोग का सेग्मेंट मार्च 2019 से इस कोशिश की शुरुवात की गई थी साथ में एक प्रेडिक्शन भी की गई थी कि बही यूग परिवर्तन का दशक आ रहा 20, 21, 22 और 23 में अभी तक हम बहुत कुछ देख चुके हैं और अभी भी बहुत कुछ देखना बाकी है कई लोगों को ये अंदेशा हो चुका है कि अब आने वाले समय में क्या होने वाला है और कई लोग आज भी इस ब्रह्म में है कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है तो ब्रह्मान में जो परिशितियां बनने वाली है और उसका जो प्रभाव पूरे भुबाग के उपर पढ़ने वाला है उसे तो हम बदल नहीं सकते हैं तो एक कोशिश करके देखते हैं यहां पर इस सेग्मेंट के साथ दो चीजों की आवशक्ता पड़ेगी नियमित्ता और धैरिया 24 गंडों में आपको रातो रात करोड़ पता करोड़ पती बनाने की कोई स्कीम नहीं है कि आपकी सारी परेशानिया खतम हो जाएगी लेकिन अगर नियमित्ता और धैरिया आप इस सेग्मेंट के साथ इंवेश्ट करते हैं यकिन मानिए लॉंगर टम में आपके व्यक्तिगर जीवन में और पारिवारिक जीवन में बहुत सारी पॉजिटिविटी लाने में हम एक छोटा सा निमित्तो जरूर से बनेंगे दिनां 23 मैं 2013, 23-5-2023 मंगलवार का दिन माश्टर की कब करनी है? सुबह सनान करते हैं वक्त और क्या करना है? सनान के पानी में तीन चुटकी हल्डी पावडर, तीन पींच जिसे चुटकी कहते हैं हल्डी पावडर रसवी में इजिली अवले बोलोगा, तीन चुटकी हल्डी पावडर मिला दीजिए और फिर उस पानी से सनान जरूर से लगेगा कि बले ऐसे प्रयोगों से क्या हो सकता है लेकिन जो लोग भी नियमित रूप से कर रहे हैं उनके कमेंट्स पढ़िए तो आप सोच में तो पढ़ जाएंगे कि यह क्या है यह ज्योतिश का जादू है यह हमारे प्राचिंतम ज्योच्षिय विग्न्यान की ताकत है सिद्दान प्राचिंतम ज्योतिश के ही है इनोवेशन आपके इस एस्ट्रदोस का है प्रतिदिन जो मतलब कल के दिन में जिस प्रकार की ग्रव गोचरी अवस्थाएं बनने वाली है उसको ध्यान में रखके प्रयोग रेडी किया जाता है और एक दिन पहले दोप पेपर लेना है स्क्वेर चौक और उसके उपर जो अक्षर हम बताएंगे वो आपको हिंदी में लाल पैन से लिखना है चौबिस गंटों के लिए उस परची को अपने पास रखिए दूसरे दिन जब नयासुवन अक्षर आप लिखेंगे तो पुरानी वाली परची को बी सब कुछ पॉसिबल नहीं है तो लाष्ट् पॉक्षन में अपने उल्टे हाथ की हदली के सेंटर में लिख़े मजब आप Right है तो लेफ्टें की हदली के सेंटर में और Left है तो राइट हैं की हदली के सेंटर में अक्षर भी एक विग्यान होता है Master की और सुवन अक्षर इखटे ज्यादा प्रभावी होते हैं दोनों को कीज़े कल का सुवन अक्षर जो आप लिखेंगे वो है अमर वाला अ अब अब कड़ा लिखते हो उसमें पहला लेटर अ वीडियो के निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है अब ब्लाश्टिंग बर्डे और एनिवर्सरी किसी भी साल में अगर तेई समय आपका जन्मदीन है या फिर आपकी मेरेज एनिवर्सरी का है प्रयोग एक पॉजिडिविटी पूरे साल के लिए बर्डे है तो खुद करना है मेरेज एनिवर्सरी है दोनों करे तो ज्यादा अच्छा है इंसिश करूँगा कि दोनों करे ये जो हल्दी पाउडर डाल के स्नान करने का प्रयोग है स्नान के जल में इस प्रयोग को एक साल के लिए अपने जीवन का हिस्सा बना लिजिए अगली बर्डे या एनिवर्सरी पे मिलेंगे कितना सीधा साधा सा प्रयोग आपके जीवन में कितनी पॉजिटिविटी लेकर आया जरूर से कीजिएगा रुपेनार शा नाम के इस यूडिव चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए साथ वाला बैल आइकोन दबा दीजिए और उसके बाद तीन आप्शन्स आएंगे ओल के उपर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोडिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती जाए और हमसे अगर लाइफ के किसी प्रॉब्लिम के लिए सॉलुशन चाते हैं स्वागत है आपका वाटसप नंबर 971-444-3110 971-444-3110 कॉल मत किजिएगा कॉल सब नहीं ले पाएंगे अपना नाम बड़ डिटेल्स और प्रॉब्लेम्स डिटेल्स के साथ वाटसप नंबर के उपर लिग दीजिए अक्षाइट जी आपको वहाँ पर मिलेंगे प्रोसिजर वहाँ पर समझा दिया जाएगा नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे जाए पिर